भरत भूमि की दसो दिशा में समरस्ता का गान हो एक ही मंदिर एक जलाश है सबका एक शमशान हो समरस्ता का गान हो हिंदु सगे हैं भाई भाई कभी पतितना होते हैं रामक्रश्न के वंशज है सब इस पर गर्वित होते हैं छुआ छूत का रोग मिटा दे सब धर्मों का मान हो एक ही मंदिर एक जलाश है सबका एक शमशान हो समरस्ता का गान हो छुआ छूत यदि पाप नहीं तो जग में कुछ भी पाप नहीं हिंदु सवो दर भटक गया तो इससे बड़ा भिशाप नहीं मान जिन का भंग हुआ था अब उनका सम्मान हो एक ही मंदिर एक जलाश है सबका एक शमशान हो समरस्ता का गान हो नर सेवा नारायन सेवा मंत्र का जग में गुन्जन हो समरस्ता का भाव पले एक लव का वंदन हो क्रश्न सुदा मा के घर आए इसका हमें अभिमान हो एक ही मंदिर एक जलाश है सबका एक शमशान हो समरस्ता का गान हो भरत भूमि की दसो दिशा में समरस्ता का गान हो एक ही मंदिर एक जलाश है सबका एक शमशान हो समरस्ता का गान हो आत्मियों स्वेम स्वेम बंदों और मात्रशक्ति आज अर्था 14 इपरिल पूझ्य बाबा साब अमबेटकर की जहन थी यह सब हमारे लिए हम सब के लिए एक अत्यनत पवित्र ऐसा दिवस है पूझ्य बाबा साब का समरन करते हुए उनके बताय हुए मार्ग पर चलने का संकल्प हम करें और जो कल्पना उनकी थी कि एक समरस समाज खड़ा हो जाए उस दिशा में हम सब अगरसर हो ऐसी मैं कामना करता हुए वास्तनी खूप से देखा जाए तो महत्मा बुद्ध के बाद यदि किसी महापुरुष ने धर्म, समाज राजनीती और आर्थिक धरातल पर समाजिक क्रांती लाने का एक सार्थक प्रयाज जिसने किया है वो थे पुझ्य भारत रकन भीमराव अंबेड कर जिने सने से हम बाबा साब के नाम से जानते हैं उनके चरित्र के विभिन पहलूँ के बारे में यदि हम विचार करते हैं तो एक महामानों का चित्र हम सब के समक्षक खड़ा हो जाता है सूर्य जैसा उनका व्यक्तित्वग तेजस्वी व्यक्तित्वग चंद्रमा जैसा सम्मोहक व्यवभा रिशियों जैसा गंभीर ग्यार और संतो जैसा शांत सुभाव यह उनके चरित्र की विशेष्टा थी अपने जुतिय सरसंग चालक पूज्य गुरुजी ने लिखा है कि महात्मा बुद्ध ने समाज में सुधार लाने के दृष्टी से और प्रचलित जो रूडिया थी उनकी आलोचना की थी एक समाज सुधार लाने के दृष्टी से आलोचना की थी न कि समाज से कटने के लिए उसी प्रकार बाबा साहब ने भी समाज को दोश्मुक्त बनाने के लिए पुरे जीवन भर संगर्ष किया और इसलिए स्वाभाविक रूप से महात्मा गुद्ध के उत्तरा अधिकारी है हम समके लिए एक अत्यनत्य सवभाग्यक की बात दिये है कि पुज्य बाबा साहब का जन्म अपने ही प्रांत के महुजिले में गुवा था 14 अपर 1899 उनके पिताजी सेना के अधिकारी थे अब महु में ही कारे रख थे बाल्यकार के कुछ वर्षय उन्होंने महु में ही बिताए लेकिन सामाचिक भेदभाव अथा जातिगत भेदभाव वो बच्पन से ही जेलते आये थे उनका जन्म जो हुआ था उस समय की उपेक्षित जाती ऐसे महार जाती में उनका जन्म हुआ था और इस कारण नकेवर बादेकाल में अपितु संपूल जीवन भर पिस्पीडा को सामाजी का दुर्वेभाव जो होता था जातिगत भेदभाव के कारण इसको उनको जेलना पड़ा यहां तक उनके बच्पन की बाद जो हम पढ़ते हैं तो ध्यान में आता है कि बाल्यकाल में ही उनके स्वापाथी विद्यारती जो थे उसाथ में भूजन नहीं करते थे दूर बैठ कर भूजन किया करते थे इनके पाणी बिलाने की विवस्ता बैठ थी एक भूजन रहे जाते थे उसको पानी बिलाने की विवस्ता इनके चारभ थी और जिष दिन उस वह भूजन नहीं आता था उस दिन अपर भाबा सहाव प्यासे रह जाते थे ऐसे एक कठीन परिष्टिती में उनका जीवन प्रारम नहुआ हुआ 1897 में उनके पिटाजी सेवा निवृत्त हुए और सेवा निवृत्त के बश्चात महाराश्टर के सातारा जिले में और वो पुरे परिवार के साथ वहाँ पर चले गए कुछ वर्ष सातार में रहे और उसके बाद पुझे बाबा साब मुंबई में और शाले शिक्षा मेर्टिक पास करने के लिए वहाँ पर पहुंचे मा का एक विद्जाले था इल्फिस्टन स्कूल वहाँ पर उन्होंने प्रवेश दिया और वहाँ से मैट्रिक की परिक्षा यह उन्होंने उत्तिरण की उसके बाद वहीं पर इल्फिस्टन कॉलेज में उन्होंने बीए में प्रवेश दिया और मुंबई विश्युद्याले से और बीए की परिक्षा उत्तिरण की ऐसा कहा जाता है कि उनके समाज के शायद वो पहले विक्ति थे जिन्हों ने इतना शिक्षर प्राप्त कर लिया था शायद वे अपने समाज के पहले ग्रेजुएट थे और इसलिए पुरा समाज उत्साहित था और समाज ने एक सारवजनिक कारेकरम ऐसे तय किया बाबा साथ के लिए विशेश भूप से उस कारेकरम में उनके पारिवारिक एक मित्र थे उन्होंने महात्मा बुद्ध के जीवन के संदरब में एक पुस्तक उनको भीट की जो जीवन भर्म के साथ रही और निरंतर उसका वो अध्यन करते रहे बिए की परिक्षा उत्तिर ने करने के बाद बड़ोधा के महाराजा महाराजा सयाजी राव गायकवार इन्होंने पुझे बाबा साब को एक छात्रृत्ति दी स्कॉलर्शिप जिसको कहते हैं और उस चात्रृत्ति के आधार बर्द वो आगे का ध्यन करने के लिए अमेरिका गये अमेरिका के कोलंबिया विश्विद्याले से उन्होंने एमे की परिक्षा उत्तिर्ण की और वहीं से उन्होंने पीएजडी भी करी अर्थशास्त्र में कोलंबिया विश्विद्याले से पीएजडी करने के उपरांथ वहां से वो लंडन स्कूल अफ एकोनोमिक्स लंडन गये वहां पर उन्होंने डेसी में प्रवेश्ट लिया डेसी अर्था पीएजडी से भी उच्छी डिग्री डॉक्टर आफ साइंस के और इसके साथ ही सा भारेक्ट लाओ वकालत का अध्यंन करने के लिए उन्होंने प्रवेश्ट प्राप्त कर दियां के ऺई फिर भारत आहें भारत आ गया आने के बाद जीवी को पारुजन के दृष्टी से उन्हें प्रथम काम जो किया वो चुकि भाराजा साय जिरा उड़ायकवार से उनके अच्छे संबन थे तो उनके रक्षा सच्छी बन गए लेकिन बहुत अधिक समय तक वहां नहीं रहे और वहां से मुंबई वापस आगे मुंबई आने के पश्चाथ उन्होंने कुछ ट्यूशन के अकाउंटेंट का काम किया फिर निवेश करने का अर्था इंवेस्ट्मेंट का बिजनेस प्रागम किया लेकिन जातिगर्थ भेदभाव के कारण वह इसमें आगे नहीं बढ़ पाएं यह सब काम उ पुल्यते रहें और यह सब छोड़ने के बाद वहां के एक महाविध्याले में वे प्राध्यापक बने है विद्यार्थियों में तो अत्यंत लोग प्रियों हुए है लेकिन साथी प्राध्यापकों के वेदभाव के कारण फिर उनको प्रीडा जेली पड़े और इसलिए नाध्यापक की नवकरी भी उन्होंने छोड़ दी और चुकि बारेट लौ उन्होंने किया हुआ था और इसलिए उन्होंने वकालत प्राव भगी वकालत में भी उपेक्षित वर्व के बंदों के केस कि वह प्रात्मिक्ता पर लेते थे ताकि उनको न्याह मिल सकें और वक आपालत करते करते धीरे से उन्होंने फिर राजनीति में प्रमेश किया एक पार्टी भी उन्होंनों बनाई और राजनीति में सक्रीयु होए इसके साथ ही तब तक का उनका अनुगों जो था विशेश रूप से उपेक्षा का अपमान मुझेलने का इस सब के कारण उन्होंने एक संकल्प किया कि मैं अपने साथियों का उपेक्षित बंदूओं के लिए कुछ करूँगा और उन्होंने आंदोलन प्रारम बगिये कि एक सामाजी क्रांति लाने का प्रवास उन्होंने प्रादम बगिया और दो विशे प्रमुक रूप से जाने या तो उन्होंने अनेक विशेओं को छुआ है उसमें लेक्ट में यहां पर के बद दो विशेओं का इसलिए कर रहा हूं कि उससे ध्यान में आ जाएगा कि किस अबर करकार की पडरें जेल ते उस समय किसंधर पार करते दो विशेओं एक तो मंदीृमिξ अ दाऑब है कि सारवज्यनिक सजनारन ती उप्योग के प्रथि बंवह स्कुनॆ प्रवेश निशेद था अत्यांत उद्वेलित थे अत्यांत प्लिद थे कि समाज इस प्रकार का व्यवार क्यों कर रहा है कि मंदिर प्रवेश का एक अंदोलन उल्लेख नीरा नासिक के कालारा मंदिर में और वेक्षित बंदों को चुआ चूत के कारण और उनको प्रवेश निशेद था और इसलिए उन्होंने आंदोलन किया उस आंदोलन में हज्जारों के संख्यावी लोग इकटते हुए और एक शोभा यात्रा निकालका और मंदिर जाने का उन्होंने प्रहास किया लेकिन मंदिर की पुजारी जो थे उन्होंने द्वारबंद कर दिये इस प्रकार अनेक यह जहिलते गई है लगबख 21 वर्च्च तक इस प्रकार की किरांति लाने का उन्होंने प्रयास किया समाज में सुधार लाने का प्रयास किया समाज को दोश्मुक्त करने का प्रयास किया लेकिन सब जगह उनको उनकी अभेलना होती रही है अत्यनत्य पड़े लिखे होने के कारण और एक स्थान्त उनका था विद्वत्ता के कारण और इसलिए देश जब सतंत्र हुआ तो सतंत्रता के बाद पहले नयाय और कानून मंत्री पूज्य बाबा साथ ने और नयाय और कानून मंत्री बनने के बाद दो इस प्रकार के कामनों ने किये जो जिसने पूरे पूरे देश में हर्चर बचा दिया एक सुद्रुड प्लैटफॉर्म के उपर जिसकों कहते हैं कि देश को लाकर खड़ा कर दिया हुने हम सब के ध्यान में एक बात और आना चाहिए है कि पूज्य बाबा साहब ये केवल उपेक्षित समाज के नेता नहीं थे पूज्य बाबा साहब को बनाया हमारे सम्विधान की पूरी रचना उसका ड्राफ्ट जो है अत्यन्त अध्यन करते हुए बहुत परिश्रम करते हुए उन्होंने अपना जो सम्विधान बनाया और हिंदु समाज को सुधारने का उनका प्रहत्न अब तभी भी चालू था लेकिन उनको राज्य सभा के माच्यम से और उनकी विद्वर्ता के करण उनको संसत में लाया गया था वे प्रधम व्यक्ति थे जिन्होंने हिंदू कोट भी लाया हिंदू समाज में एक सुधार लाने के दृष्टी से बहुत विरोध हुआ उसका भी संसद में भी अनेक लोगों ने उसका विरोध किया कालनतर में उन्होंने जिन-जिन बातों के ऊरी इचारा किया था उसस बाते मां लिए इसमें विशेagne उलेगनी बात हिंता ती कि महिलाओं को बरावरी का अधिकार कित्रिक संपत्ती में उशे भावा साहभ ने और अपने प्रयासूं से इस पावधान किया और आज हम देखते हैं कि महिलाओं को समाद अधिकार प्राप्त है अंतर जाती विवाह इसके लिए भी उन्होंने बहुत प्रयास किये इस प्रकार हम देखते हैं कि पूर्जेप बाबा साथ जो है इन्होंने हिंदू समाज में भी प्रिबर्तन लाने का एक अभूर्पूर्व प्रयास किया संपुर्ण जीवन पर संधर्श किया 21 वर्ष तक लगातार वह संधर्श रत रहें अंतर तो गत्वा 1956 में और उन्होंने बहुत धर्मस्विकारने का एक दिरने लिया बहुत धर्मस्विकार करने का निरणे भी ऐसा प्रतित होता है कि उन्होंने बहुत सोच विचार तक के लिया सेमिटिक पंतर जो थे उनके पीछे पड़ गए थे अनेक प्रकार के प्रलोबन उनको दिये जा रहे थे उन सव ये प्रलोबनों को ठुकरा कर और भरत भूमी पर से उपजे हुए एक धर्म को उन्होंने स्विकार किया अईसा धर्म जो भारतिय समस्कृति से ओध प्रोब था और इसलिए राष्ट का कोई आहित न हो इसकी चिंता करते हुए और भरत भूमी से उपजे हुए भारतिय समस्कृति से ओध प्रोब ऐसे बहुत धर्म को उन्होंने स्विकार किया उन्होंने देश का नेत्रुत्व किया उन्होंने उपेक्षित बंद्रों का नेत्रुत्व किया लेकिन एक बात ध्यान देने यूद्य है कि उनके नेत्रुत्व के आधार में नेतिकता थी और इसका एक चोटा सा उधारा ऐसा है कि महाराश्च्ट के भंडारा में चुनाव भूरा था सम्मिर्ष्ट चुनाव था वो और उसमें दो लोग चुनकर आने थे एक सामान्य वर्ग से और एक आरक्षित वर्ग से कॉंग्रेस ने अपने दोनों मिद्वार खड़े कर देए थे और विरोधी पक्ष से बाबा साब अम्मेटकर का नाम आया था एक और दूसरे महता जी थे इनका नाम आया था मेहता जी के संदर्वों में विरोधी पक्षियों में कुछ मतमेद थे और मेहता जी को जो वोट डालने वाले थे वो बाबा साहब को वोट नहीं डालेंगे ऐसी जानकारी इनके अनुयाईव को मिल रही थी और इसलिए उनके अनुयाईव ने एक तया कि प्रत्वर्ण वोट तो बाबा साहब तो देंगे और दूसरा वोट जो देना है उसको उंखाली छोड़ेंगे किसी को नहीं देंगे और इस प्रकार बाबा साहब सहचता से जीत सकते हैं लेकिन जबासाब को ये पता चला तो उ उन्हें अस्वी कार किया इस प्रकार से चुनाव जीतना इसको मैं मने तक प्रदान नहीं करता है मैंने ही सम्मिधान लिखा है और मैं ही उसकी उपेक्षा करूं यह कदापी संभव नहीं और जैसा हम जानते हैं कि परणाम यह हुआ कि पुझ्य बाबा साहब वो चुनाव हा तो उनके नेत्रित्व का अधार भी और नेतिक्ता होने के कारण आज भी सब लोग उनको स्परण करते हैं और उनकी दिखाएगोए मार्ग पर चलने के लिए और तयार रहते हैं एक भांती कि पुझ्य बाबा साहब धर्म के विरोधी थे लेकिन यह सही नहीं है उन्होंने कि इसको अंग्रेजी में कहते है लिबर्टी इपुएलिटी और फ्रेटर्नी आर्थात लिबर्टी का रथ है व्यक्ति स्वातंत्रा है एक्विलीटी का अथ है समता और फ्रैटर्नी का बन्दूता यह फ्रांस की क्रांती से लिए हुए यह तीन आधार स्थम्भ नहीं है गौतम गुद्ध के विचारों से लिए हुए ये तीनों आधार स्थम्बत है। उनका मानना था कि समाज का आधार ये धर्म होना चाहिए। लेकिन धर्म के इस प्रकार को होना चाहिए। कि गाइडिंग प्रिंसिपल्स रहे। मारत दर्शक से दान्त के रूप में रहे। मनिश्य के द्वारा निर्मित, भेद्भाव, युक्त, नियम यह नहीं होना चाहिए। धर्म आधारिक जीवन बिताना चाहिए। और इसलिए और धर्म के विरोधी नहीं थे। उन्होंने ये तीन आधार स्थम्व जो बताया हैं उन्होंने व्यक्ति स्वातन्तर, समता और बंदुता इन तीनों के बारावे के उन्होंने विश्लेशन किया था। उनोंने कहा कि व्यक्ति-वात्र मुद्रा का अति यह अगरोगा तो वह सम्ता के लिए बद्धार स्थ्थ को नुखसान पहुंचाय का और यह समता का अतिरेको तो व्यक्ति-वात्र के ये वेक्ति-श्वातन्त्र के आधार पर नेंगा है और इसलिए वहाँ पर ऑफ हां को दिस्तवा आधार सबसे वो सबसे महत्वपुर्ण है वह है बंदुभाव का बंदुता का बंदुता जितनी बढ़ेगी उतना विक्ति स्वातंत्र और संता के बीच में संतुलन बढ़ेगा और इसलिए राश्ट्रिश्वाइम से वक्त संग ने इसी मारग को अपनाने का तेह किया हुआ है प्रारंग से ही 1925 से ही पुझनिय डॉक्टर साहब ने जब राश्ट्रिश्वाइम से वक्त संग की स्थापना की थी उसका आधार भी यह बंदुभाव था हम कहते हैं हमेशा शुद्ध साथ्विक प्रेम यह हमारे काम का आधार है यह बंदुभाव है संगस्थान पर शाखा में यह कोई जाता है उसको क्या दिखाई देगा वहाँ पर केवल स्वेंसेंगों के बीच में शुद्ध साथ्विक प्रेम दिखाई देता है कोई किसी की जात नहीं पूलता है केवल बंदुभाव के आधार पर और संगठंग खड़ा करने का लोग दुआ हूं पर नंहींगे देखाक। और संगत में जो विकत्टे होते हैं तो वहां पर किसी भी प्रकार का और भेदभाव उनको जाती गत्वेदभाव उनको दिखाई नहीं ही देता है 1974 का एक पुझने बाड़ा साथ देवरेज जी का व्याख्यान व्याख्यान में और वहां पर उन्होंने घोष्णा कि थी यदि जुआ छुद पाप नहीं है तो कुछ भी पाप नहीं है तो इस प्रकार के विचार लेकर संग आगे बढ़ता है और एक और अनुभावम को भी ऐसा आया है कि अयुद्ध्या के और भव्यराम मंदिर के शीला नियास के लिए जिन्होंने प्रथम शीला रखी थी वो श्री कमलेश्वर जी चोपाव ये भी तथाकतित इचली जाती कि इस प्रकार हम देखते हैं कि संग स्वावावी गुरूप से और एक समरस समाज निर्मान करने की कलपना लेकर पहले से ही आगे बढ़ा है सब को एक छत के नीचे अर्थात हम सब हिंदू है इस भाव को जगाते हुए और सब में शुद्ध सात्रिक प्रेम का भाव पहले सब में इश्वर का दर्शन हम करें इस भाव को लेकर संग आगे बढ़ रहा है हम सब स्वाइम सेपो का कर्तव्य है विशेश रूप से आज भारत रक्न पुझ्य भाबा साहब अम्बेटकर जी की जहनती के दृष्टे से यह दिया बिचार करते हैं तो हम सब ने इस अंकर पर लेना चाहिए कि उन्होंने जो स्वपन देखा था उस स्वपन को पूर्ण रूप से साकार करने का दाइत्रों का निर्वन हम सब करेंगे इसे विश्वास के साथ मैं अपनी वानी को यहीं परविराब देता हूं अर्थ है हम सब हिंदू भारत मा की संतान है आपस में भाई है कोई भी हिंदू उचा या नीचा नहीं है हम सब ही ने भारत माता की रक्षा का व्रत लिया है और हमारा मंत्र है सबसे समानता का ब्यवहार